टिकटॉक पर विलेन और जॉनी दादा के नाम से वीडियो बनाकर डालने वाले 3 हत्याओं के एक आरोपी ने पुलिस को देखकर खुद को गोली मार ली। नमस्कार, मैं आस्तिक द्विवेदी एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का Samaj aur Media tv पर। टिकटॉक पर जॉनी दादा और खुद को विलेन बताकर वीडियो पोस्ट करने वाले अश्वनी कुमार ने भरी बस के अंदर अपने आप को गोली मार ली। शनिवार को uttar pradesh के बिजनौर में बरहापुर क्षेत्र में एक रोडवेज बस में अश्वनी कुमार ने खुद को गोली मार ली। अश्वनी कुमार हत्या के 3 मामलों में मुख्य संदिग्ध था और कथित तौर पर नशा करने का बहुत बड़ा आदी भी था। वह टिकटॉक पर खुद को विलेन बताकर वीडियो डाला करता था। उसने कई हिंसक फेसबुक पोस्ट जैसे मैं सब कुछ बर्बाद कर दूंगा, दानव अब तैयार है और मेरा कहर देखो भी डाले थे। 27 सितंबर को अश्वनी ने एक विवाद के बाद स्थानीय भाजपा नेता के 25 वर्षीय बेटे और उसके भतीजे को गोली मारकर हत्या कर दी थी, जिसके बाद उसके सिर पर 1 लाख रुपए का इनाम घोषित होने के साथ ही उसका नाम बिजनौर में मोस्ट वांटेड सूची में आ गया था। इसके बाद उसने एक लड़की की भी गोली मारकर हत्या की थी। बीते सप्ताह में पुलिस की 15 टीमें उसका पीछा कर रही थी। शुक्रवार को बिजनौर के नगीना इलाके में उसकी लोकेशन को ट्रेस किया गया था। बिजनौर के पुलिस अधीक्षक ग्रामीण विश्वजीत श्रीवास्तव ने कहा, वह वहां से भागने की कोशिश कर रहा था और दिल्ली जाने वाली एक रोडवेज बस में भी सवार हो गया था। पुलिस की एक स्थानीय टीम ने शनिवार की रात करीब 1:15 पर उस बस को रोका। बस में 2 कांस्टेबल को यात्रियों के बीच मुंह पर सफ़ेद रुमाल बांधकर बिठाया गया था। अश्वनी पर संदेह होने पर वे लोग जब उसके पास गए, जिससे वो देख के घबरा गया और अपनी बंदूक निकाली और सिर में गोली मार ली। उसी मौके पर तुरंत उसकी मौत हो गई। पुलिस ने उसके पास से कथित रूप से की गई तीनों हत्याओं के विस्तृत विवरण वाले 14 पेज के पत्र, एक पिस्तौल और 2 मैगजीन भी बरामद किए। धन्यवाद।